आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, हमें यहाँ पे क्वेश्चन गिवन है, केवल एक प्रकार के एकलक अणुओं के बारंबार योग द्वारा निर्मित बहुलक कहलाता है। तो इसका मतलब ये है कि एक ही प्रकार की इकाई से मिल करके जो बहुलक बनता है वो क्या होता है। तो एक ही प्रकार की इकाई से मतलब यहाँ पे ये है, जैसे कि एग्जाम्पल हम यहाँ लेते हैं पॉलीथीन का, ठीक है। तो C H two double bond C H two, ठीक है। इसके जब एन मॉलिक्यूल बहुलीकरण में भाग लेंगे, ठीक है, जब इसका पॉलीमराइजेशन होगा तो हमें क्या मिलेगा यहाँ पे, C H two single bond C H two, ठीक है। और ये क्या है, ये एक बहुलक है। ये किसका पॉलीमर है, ये एथिलीन का पॉलीमर है। इसका नाम है एथिलीन और इस यौगिक का नाम है पॉलीथीन, पॉलीथीन, ठीक है। तो ये एक पॉलीमर है और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये एक ही यूनिट है, ठीक है, और बार बार इसके मिलने से ही क्या बन रहा है, पॉलीथीन। इसी तरीके से और भी एग्जाम्पल है, जैसे कि पॉलीस्टाइरीन हो गया और पीवीसी हो गया, ठीक है। तो इन सब में क्या होता है कि जो इनकी पुनरावृत्ति इकाई होती है वो एक ही होती है, ठीक है, मतलब ये एक ही प्रकार के एकलक से मिलके बना होता है। तो ऐसे बहुलकों को हम क्या बोलते हैं, इन्हें हम समबहुलक बोलते हैं, ठीक है। समबहुलक क्यों, क्योंकि ये समान प्रकार के एकलक इकाइयों से मिलके बने होते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा समबहुलक, ठीक है। इसके एग्जाम्पल अगर हम लिखें तो यहाँ पे आ जाएगा पॉलीथीन, पीवीसी यानी कि पॉलीविनाइल क्लोराइड और पॉलीस्टाइरीन, ठीक है। जो भी एक प्रकार की एकलक इकाइयों से मिलके बनेगा, ठीक है, वो क्या कहलाएगा, समबहुलक, ठीक है। तो ये हमारा आंसर समबहुलक। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।